हेलो फ्रेंड्स, हमने लास्ट क्लास में सीखा मूव टूल, रोटेट टूल और स्केल टूल से ये कैसे वर्क करते हैं। अब हम पॉली मॉडलिंग की ओर आगे बढ़ेंगे, बट इससे पहले हम सबसे पहले देख लेते हैं माया को अपने वर्क फ्लो के हिसाब से कैसे कस्टमाइज़ करें, क्योंकि एक बार जब हम इसको कस्टमाइज़ कर लेंगे अपने वर्क के हिसाब से, जिन जिन टूलों की नीड हमें ज़्यादा होती है उसको अपने अकॉर्डिंग हम कस्टमाइज़ कर लेंगे, जिससे कि हमारा आगे काम का स्पीड बढ़ जाएगा, वो टूल हमें सामने मिल जाएंगे। जिन टूल्स के हम ज़्यादा यूज करते हैं उनको हम अपने सेल्फ में ऐड कर लेंगे। तो ये सेल्फ होता क्या है, सबसे ये सेल्फ को कैसे बनाते हैं ये हम देखते हैं आज। और कुछ चीज़ें हमें सेट करनी होती है मॉडलिंग स्टार्ट करने से पहले, वो आज इस क्लास में हम सीखेंगे कि कैसे हम स्टार्ट करेंगे उससे। सेल्फ यहाँ पे जब भी हम बनाते हैं तो ये क्यूब हो गया, स्पेयर हो गया, कोन हो गया, सिलेंडर हो गया, ये सारे यहाँ मिल जाते हैं। इसको हम सेल्फ कहते हैं। इसमें कर्व के लिए अलग सेल्फ होते हैं, पॉली मॉडलिंग के लिए अलग सेल्फ होते हैं, स्कल्पटिंग के लिए अलग होते हैं, रिगिंग के लिए अलग होता है, एनिमेशन के लिए अलग होता है, एफएक्स के लिए अलग होता है, एफएक्स कैचिंग के लिए अलग होता है। इन सब का बाद में हम आगे की क्लास में पढ़ेंगे। अभी हम अपने लिए बनाना है तो हम सबसे पहले आएंगे यहाँ पे एक होता है कस्टम। तो कस्टम में यहाँ पे हम आएंगे तो अभी ये दिख रहा है, तो ये हमने बनाया है, तो ये नहीं होता बिल्कुल, ये ऐसे ब्लैंक होता है, ऐसे होता है, जिसमें हम अपने नीड के अकॉर्डिंग ऐड ऑन कर सकते हैं सेल्फ। तो इसे बनाते कैसे हैं इसको हम देखेंगे। इसे बनाने के लिए यहाँ पे जहाँ पे हमारा माउस दिख रहा है, ये यहाँ पे हम जाएंगे और यहाँ पे आएगा न्यू सेल्फ। तो जो भी नाम देना होगा वो हम दे देंगे। तो अभी हम इसका नाम रखते हैं टेस्ट। तो अगर तुम्हें लगे तो तुम अपने नाम के हिसाब से भी रख सकते हो इसे। तो हम अभी इसे टेस्ट के नाम से रखते हैं। तो ये यहाँ बन के आ गया एंड में। तो अभी हम देखेंगे कि हमारे मॉडलिंग यहाँ है, बट ये यहाँ क्यों आया। तो अगर हम यहाँ पे जाएंगे जब सेल्फ एडिटर में, तो ये सारे सेल्फ हैं जो कि यहाँ पे दिख रहे हैं हमें पहले से। ये कर्व हो गया, ये पॉली मॉडलिंग हो गई। तो जो भी हम बनाएंगे वो सबसे एंड में आएगा। हमें अगर लगता है कि हमें इसे यहाँ रखना चाहिए, यहाँ यहाँ रखना चाहिए, या कहीं जहाँ भी रखना चाहिए, तो यहाँ पे जहाँ पे माउस है वहाँ पे देखेंगे कि ये अप एरो है, तो जब हम इस पर क्लिक करेंगे तो ये वहाँ से शिफ्ट हो जाएगा। यहाँ भी देखोगे रेंडरिंग के ऊपर आ गया, जहाँ रेंडरिंग से पहले आ गया। तो इसको हम आते हैं यहाँ पॉली मॉडलिंग के पास। तो इसके लिए इस पर क्लिक करते रहना है जब तक कि हमें जहाँ लाना है वहाँ तक वो पहुँच ना जाए। अब ये यहाँ पे आ गया हमारा, इसको यहाँ से सेव कर देंगे, ये यहीं पे रह जाएगा। अब इसमें हमें किस किस चीज़ की ज़रूरत है उसको इस यहाँ पे हम ऐड करेंगे। तो इसमें हमें ज़रूरत है, यहाँ पे आएंगे डिलीट टाइप बाय हिस्ट्री, क्योंकि जब भी हम माया में बनाते हैं तो माया में उसकी हिस्ट्री बनती है और ये हिस्ट्री जितनी ज़्यादा होगी तो ये हमारे फाइल साइज़ पे भी इम्पेक्ट पड़ती है और हमें ज़रूरत भी होती है हिस्ट्री की। अगर हमें जब हिस्ट्री की ज़रूरत नहीं है उस कंडीशन में हम यहाँ इसे हटा देंगे। तो यहाँ पे आएंगे delete type by history, history और अपने माउस में कंट्रोल शिफ्ट क्लिक करेंगे, देन इस पर क्लिक कर देंगे तो ये देखो कि यहाँ बन के आ जाएगा। देन अगला आता है हमारा डुप्लीकेट करने के लिए। किसी भी ऑब्जेक्ट को हम जब डुप्लीकेट करना हो तो यहाँ से इसको भी ऐड ऑन कर लेते हैं। तो वैसे हमारा डिफ़ॉल्ट होता है ऑब्जेक्ट सेलेक्ट करेंगे, कंट्रोल डी करेंगे, वो डुप्लीकेट हो जाएगा। अगर इसे ऐड करना है तो कंट्रोल शिफ्ट के साथ इसको क्लिक करेंगे, ये यहाँ डुप्लीकेट बन के आ जाएगा। और इस पर लिखा हुआ है, यहाँ देखोगे तो हिस्ट्री के लिए एच आई एस लिखा होता है, डुप्लीकेट के लिए डी यू पी एल लिखा होता है। हमें कुछ मॉडलिंग के परमिटिव चाहिए होंगे, तो यहाँ से हमें जिसकी नीड है, हमें स्फीयर चाहिए, स्फीयर ऐड कर लिया, क्यूब चाहिए, cube, cylinder, cone, torus, plane, इनका हम सबसे ज़्यादा यूज करते हैं, तो हमने इसको ऐड ऑन कर लिया। अब हमें चाहिए इसमें हिस्ट्री हमने हटा दिया। अब इसमें चाहिए हमें डिस्प्ले में आएंगे, ऑब्जेक्ट को जैसे हम इसको हाइड करते हैं, कंट्रोल एच के साथ ये हाइड हो जाता है, बट इसको शो करना है कंट्रोल शिफ्ट एच होता है, बट इसके लिए अगर बहुत सारे ऑब्जेक्ट ये एक ही कमांड यूज होता है, क्योंकि सबसे जो लास्ट वाला हमारा होता है बस वही शो करता है। अगर हमें सारे शो करने होंगे तो उसके लिए यहाँ डिस्प्ले में आएंगे, यहाँ डिस्प्ले में आने के बाद शो ऑल, कंट्रोल शिफ्ट के साथ इस पर क्लिक कर दिया, ये यहाँ पे ऑल आ गया। उसके बाद हमें सेंटर टू पाइवेट चाहिए होता है। किसी भी कोई भी ऑब्जेक्ट बनाते हैं तो उसका अगर पाइवेट मूव हो जाता है और उसका पाइवेट सेंटर में लाना हो तो उसके लिए हम क्लिक करेंगे यहाँ कंट्रोल शिफ्ट के साथ सेंटर टू पाइवेट पे, तो ये बन के आ जाएगा सेंटर टू पाइवेट। जब कोई भी ऑब्जेक्ट हम बनाते हैं, जैसे कि ये ऑब्जेक्ट हम ले लेते हैं, ये है, तो जब भी हम इसे मूव करेंगे तो इस पर एक वैल्यू आएगा।
इस वैल्यू को अगर हम चाहते हैं कि ये वैल्यू यहीं पे जीरो हो जाए, कि इन फीचर कभी भी मेरे को ये इसका बेस वैल्यू हो जाए जो कि कभी भी मूव करे तो हमें इस वैल्यू पे लाना हो तो जीरो जीरो हम कर देंगे, जिससे इस वैल्यू पे वो आ जाएगा। इसके लिए हमें करना होता है फ्रीज ट्रांसफॉर्म। तो मॉडिफाई में जाएंगे, यहाँ पे होगा फ्रीज ट्रांसफॉर्म। तो ये फ्रीज ट्रांसफॉर्म ले लिया। तो हमें अब अभी फ़िलहाल इतनी चीज़ों की नीड पड़ेगी, और भी चीज़ें हैं या किसी और चीज़ की नीड पड़ती है तो ऐसे अपने अकॉर्डिंग ऐड ऑन कर सकते हो। और कुछ चीज़ें हैं जो हमें वर्क करने से पहले सेटअप करना पड़ता है, जैसे कि अंडू। यहाँ पे अंडू अगर हम बाय डिफ़ॉल्ट इन्फिनिटिव होता है तो इन्फिनाइट से होता है ये कि अनलिमिटेड ये अंडू यूज करेगा। इससे फाइल साइज भी हेवी होगी थोड़ी, बट ये होगा कि हम जितनी भी चाहें उतनी अंडू कर सकते हैं। अगर ये फाइनाइट होता है तो ये 50 तक ही यूज होगा, 50 के बाद हम अंडू नहीं कर पाएंगे। तो हमें इसका ध्यान रखना है, ये हमेशा इन्फिनिटिव हो, ऑफ नहीं होना चाहिए। ऑफ होगा तो फिर हिस्ट्री नहीं बनेगी और कोई अंडू नहीं होगा तुम्हारा। तो ये ध्यान में रखना है कि ये एरिया हमेशा इनफाइनाइट हो। उसके बाद हमें सेटिंग्स देखना है। सेटिंग में माया के एक्सिस हमेशा वाई एक्सिस होता है डिफ़ॉल्ट, और ये सेंटीमीटर में होता है। इसमें होता है centimetre, millimetre, metre, inch, foot, yard. हम किस यूनिट पे काम कर रहे हैं ये उस पर डिपेंड करता है, तो उसके अकॉर्डिंग हम इसे सेट कर लेते हैं। फिलहाल हम इसे डिफ़ॉल्ट ही रखते हैं सेंटीमीटर पे। और दूसरे एक्सिस होता है इसका जी एक्सिस। तो बेसिकली जो माया में होता है, ओ सॉरी, जो मैक्स होता है, मैक्स में आप एक्सिस जी होता है। तो जो मैक्स यूजर होंगे उनके लिए ये मैक्स टू माया अगर स्विच करना हो तो ये चीज़ें ध्यान रखनी पड़ेगी। बट माया का डिफ़ॉल्ट होता है वाई, तो हम इसे अभी माया इसमें ही रखेंगे, वाई एक्सिस में ही। बेसिक्स तो ये चीज़ें हैं, तो ये सेटिंग हम कर लेंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम स्टार्ट करेंगे मॉडलिंग। तो ये कस्टमाइज कर लो अपने अकॉर्डिंग, जिन जिन टूल्स की ज़रूरत है उसको यहाँ पे रख लेंगे हम। उसके बाद हम अपना काम स्टार्ट करेंगे।